हरु गुरं गुरु रूप गुरु प्यारी साथ संगत्जीयो वाहि गुरुजी का खलसा वाहि गुरुजी की पत्य कल दे दिवान विच रागी सिंगा ने शबद भड़िया सुनो हो जिठानी सुनो देरानी अचर्ज एक भयो साथ सूत नमुंडिया नुखोए क्योंकि कबीर साहिब गेरे प्रतीक विच बॉल रहे हैं ते इना दे अलफाज समझना फिर बूल शबजते होने के कबीर साहिब ने अपने कुल दी अपने बजुर्गां दी जड़ी मर्यादा सी किसे देवतेन पूजना या पितर पूजा और सब किछ छड़ बैठे ते फिर समाज विच चर्चा भी होंदी है और चर्चा दे विच बहुती गिनती इस्त्रियां दी होंदी ते आपस विच मिल बैठके कुछ इस्त्रियां गल्ला कर दिया ने ते उना दे विचों कोई किसे दी दिरानी है कोई किसे दी जठानी है कोई किसे दी परजाई है कोई किसे दी मा है ते इसे तरह ही चर्चा होंदी है अजवी बिंडा मिच क्योंकि शेरान दे विच अक्सर देखिया गया है कि भावें जिठानी होए उनों भी पैन ही कह देंदेंगे दिरानी पैन ही कह देंदेंगे पर ए अलफाज अजबी माजूद हन पिंडान दे विच सुनो जिठानी ते जिठानी कह दिये सुनो दिरानी कुछ मैं कहना चांदी एक अचर्च दी खेट होई है हैरान कुन खेट होई है केड़ी हैरान कुन के साथ सूत इन मुंडियन खोए भगत कभीर साहिवदा जो कारुबारसी कपड़े मुन ते उत्थे इशारा कीता है साथ सूत कि ओकम कभीर साहिवजी करदे ने परवत अध्यान नहीं दिन दे पर एक गल्चेते रुखना अखीर विच भी कभीर साहिव ने कम ने खड़े या कारोबार ने खड़े है कर दे और आप जी कंदे सी कि जब लग तागा बाहों बेही तब लग विश्रे राम सने ही कि जदों में तागा बेही विच पाऊना स्वईदे विच में तागा पाऊना कितना समा लग जाए बहुत थोड़े कि इतनी देर भी रब ना विश्रे मैं इतनी देर भी कम भी करना पर एह नहीं है कि सारा दिन कम ही कर दे रहना तो फिर बुजर्ग औरतां केंदिया ने कि साथ सूथ इन मुंडियन खोए एता परवाई ने करदा कारोबार दी चंगा हुंदा जे ए मर ही जानदा एता जनभी ना हुंदा साथ सूथ इन मुंडियन खोए ए मुंडिया क्यों नमो पेरी की लोड़ सी और एही बोल अजवी चल देने तो कम कार करदा नहीं तो मर क्यों न गिया तो किसे भी कम दा नहीं ते पडोसियां दी गल नो कबीर सहभ अपनी अरचना दी विच लें देने कि ए बीबियां ए औरता इस तरह कह रही हैं फिर अपनी गल कहने देने कि मैंनू जोनो नामरस मिल गया मैं उसे दे विच मस था और जो संसार्दे लोक ताना बाना बंदे ने मैं उछड बैठा और एथे ताना ते बुनना तो की बरादे ताना बनना इसनों बनना तनना भी कहन दे इस तो मराद है कबीर सहीब कहन दे ने मैं खलकत वांगू बनना ते तनना छड बैठा और इत्थे बुनना तनना तुमराद है गुस्ताकी माफ के हेरा फेरी दे यतने भी कमान मैं छड बैठा भागत रभी दास दा एक छोटा जिया और उदा है किसे ने कह दिता तो चमर रिटा है तो जुदियां गंड दा है गंड़ा है रभी दास करनदा है जुतियां मैंने गंड़ा जुतियां तुसी गंड़े हो टांके मैंने लगांदा टांके तुसी लगांदे हो हुण इत्थे जुतियां नो भी टांके लगांदेने और कारो बार देविच्वी कई दफ़ा ए अलफाज मैं सुने ने आपजी ने भी सुने होनगे कि ए मनुख टांके बहुत लगानता है पहला तो मैंने पता नहीं सी फिर मैं पुछ लिया ए टांका किसनो कन देने फिर जदो उना ने दशिया टांका इसनो कन देने आपजी दे विच्छों जे किदरे कोई प्रोपर्टी डीलर होगे तो माफ कर देना मैं उना दे गल सुना रहे हैं तो कि जो मैं सुनी सी फोन दे गल कर दे सी केंड़ कि एक बहुत बड़ी पार्टी आई है तो दूजा केंड़ है फिर जटका कर दे तो मैं पार्टी दा नाम ता नहीं सुनिया पर मैं उना ते मुक्तों सुनिया कि चटका कर दे तो मैं उसनों पुछ बैठा कि कोई पार्टी हो रही है चटका किस दा करना है केंड लगके ग्याने जी इस अड़ा कोड वर्ड है तो नों पता लिए खेर कभीर सहब केंडे ने मैं तनना बुनना चट बैठा तोखा एरा फीरी कपट चट बैठा भागत वर भी 10 सकंड देने मैं टांकी लगाने चटके तेने मेरे कुल कोई उजार नी है मैं टांकी नहीं लगानता मैं किसे नो तोखा नहीं देन था मैं चट देता सबको तो इसी तरह कबीर सहीब जी कह रहे हैं कि मैंनू नामदरस मिल गया है इस करके ए जगत दे सारे दे ताने वाने में छट बैठा हैं लोग भावी मेंनों कुछ भी आख़़ए पर कारोबार कर दे रहे हैं कबीर सहीब अखीर तक कपड़ा बुन दे रहे हैं एक दिन कबीर सहीब नो किसे ने कहँए टब कि इतने पूजा अबजी दी ओन दी है ते होन कपड़ा बुन दी लोड़ की है अबजी नो ओन तां अबजी बस माज़न आल बैठे रो कबीर सहीब कर लगे कि मैं भी जुलाहा परमातमा भी जुलाहा मैं दुनिया दी चदर बंदा हैं कपड़े बंदा है ते ओ परमात्मा कुद्रत नो बंदा है कुद्रत वखवख के समदे जीव बना रही है वखवख के समदे शरीर बना रही है वक वक समदी मनस्पति बना रिया है तो जदों आपने अपने किर्त तों हटिया मैं किस्तर हट जांब तो एक गलतीर रखना किर्त करनी एक कर्तद यह सढ़ा मोल कर्तवी मैंने तम शक्कत करनी एक मोल कर्तव यह सढ़ा id Act क्योंकि गुरु का सिख ना तमंग के खांदा है और ना ही गुरु का सिख वेला बैठता है बाई वीर सिंख कंदे सी कि जी कि तरे अब जी बुजर्गों गए हो ते फिर रामदा नाम जो है उसते बहुत आजोर तक हो है फिर एक रत करो कदे पाठ कर लिया कदे सिम्रन कर लिया कदे कीतन सुन लिया कदे कथा सुन लई ते कदे एकांत बिच बैठ गए मनन कीता उसे रहे जिमें अब जिनों ठीक लेगे अजदा जड़ा मूल शब्द है एक रावल नों जोगी नों गुरु नानक साहिब कुछ कह रहे हैं और जोगी नों नहीं कह रहे हैं सानों भी कह रहे हैं एक पंक्ती बहुत गयरा आर्थ रख दी है देख़ए मुंदरा ते गहट मुंदरा की नहीं जब आर जैक मुंदरा ते गहट भीटर मुंदरा मुंदरा ते तो मरद है ओ मुंदरा ओ है केड़ी घाट वहीतर मंद्रा तेरे घाट दे विच मंद्रा होगे तेरे अंदर मंद्रा होगे जोगी बाहरती मंद्रा क्यों पांदेन है उसता एक कारण है जोगीयां दे कन्ना विच जड़ियां मंद्रामा हन बहुत बड़ियां ते दोवे कन्ना दे विच खेचाव पहनदा है ते जदू दोवे ही कन्ना विच खेचाव पहनदा है ते ओकन्देने के दिमाग दे विच एक ऐसी नाड़ी है जदा संतुलन हो जानदा है और फिर मन ज कि जानता है तो इस करके पांदे दें गुरु नानक साहिब नो पुछ बैठे सी जोगी के तेरे कन्ना विच मंदराओं क्यों नहीं है तो भी जोगी है ते आप जी ने फिर की दस्या से मंदाओं संदोख शरमपत जोग लिए मेरी जीवन विच संदोख है बस ए मंदरा होने मंदरा ते घट भीतर मंदरा मेरी घट विच मंदरा है मेरी घट विच संदोख है संदोखी मनुख अक्सर शुक्राना करदा है तनवाद करदा है संदोखी और संदोखी मनुख प्रभू नों कहेंदा है यह प्रभू इतना बख्षिया इतना दित्ता जेते में काबिल भी नहीं है और जीवन मिच जी संदोख नहीं है तो मनुख कदे रजी ही ने सकता कदे नहीं है अब जी जानकारी वास्ते मैं अर्ज कराँ जो राजा शब्द है यह अजब हमें यसी वर्द्देयां किसे मंतरी लई बेश दम मिनिस्टर होवे प्रेमिनिस्टर होवे यह राजा है पर गुस्ता की माफ ए शबद पगतां मस्ते वरत्या जंदसी सादूं मस्ते ए राजा है बाओ ए रजिया होया है इसनों कुछ नहीं चाहिएदा इतना संतोख ही होंदा है वो करना है मैंनों कुछ नहीं चाहिएदा और जिसनों असी केंदे यां राजा वो राजा नहीं है वोदी भुखतां बहुत है बहुत भुख है जितना धन पया है उसनों भी वद किते वोदी होर भुख है एक दफा की वया एक सादू ने किया कि मैं जितनी दौलत कठी कीती है मैं किसे गरीब नों देना चांदा हूँ जिटना बहुत लोड़वंद होए बहुत लोड़वंद खलकत बहुत कठी होई फकीर ने राजे नों भी बला लिया तूँ भी आ ते बादिशा समझदा है यह शायद मेरे हत्ताँ चो एदान कराएगा ते ओभी आ जंदा है अखीर विच उसादू उठदा है और कहनदा है मैं आपजी नों सार्या नों वेखिया सब तूँ लोड़वंद आपजी देविच्चों काउन है मैं नों पता है ते जितनी भी मेरी दावलत है मैं उदी जोली विच पान लगा हूँ ते उस फकीर ने की किता जितने भी दावलत कठी कीती सी बादिशा दे जोली विच पान दे ते फकीर केंदा है मेरी निढ़ादे विच सब्तों वद गरीब तूं है सब्तों वद बादिशा केंदा है साहीं जी मैं गरीब किस तरह हूँ गरीब ताई बैठे ले तो फकीर की केंदा है कि गरीब ताई भी अन पर इना तो वद गरीब तो है तो और ये यकीन नहीं ता फिर पुछ के देख ले एक एक नो पुछिया तेनो की चाहिदा है तेरे कोल की नहीं है केंदा है मेरे कोल मकान नहीं है मैं मकान ना होन करके गरीब है दूजे नो पुछिया तूँ बोल ओ केंदा है मेरा गारुबार नहीं है तीजा कहनदा है मैं अपनी बेटी दा कारज करना है पर मेरे पल्ले कुछ भी नहीं हर एक नो पुछ दे गए पुछ दे गए फिर फकीर ने बादिशा नो पुछिया बादिशा सलामत हुन तुम ही बॉल क्योंकि तुम सभा विच बैठा हुए है संगत विच बैठा है लगे नहीं तेरी तलब की है कारोबार कर लगे नहीं तो फिर की तलब है बादिशा कहनदा है मेरी कोई तलब है हुन मैं चोट की बोलना तेरे सामने जिटा पड़ोसी मुल्क है मैं इनो जितना चांदा हूँ यह मेरी पुछ है फकीर कहनदा है इना नो मकान दी पुछ है केने मुलक दी पुख ऑन पुख तेने वड़ी है क्या एजआ इस यह दश्चाओ करता है तो थी फिर सब तूंब घरीब थों है क्योंकि पुख तैन्स में वद ये तै कुर्णान्म सहब देने कि जी कर मनुक दे को संतोह है की इक मंद्रा पाई हाई है काया की जय खिंता था ए जो काया है इसनों गोदड़ी बना ले बाव कि हरवेले याद रखना हरवेले कि ए जीवन के किसे वेले भी खतम हो सकत है ए गलचे ते रखना याद रखना जिनाने ए गलचेते रखी है समझ लेड़ना उस्तावेड़ा पार हो दिया गुरुनानुक साहिब देख साखी आउंडी है पिता ने पुछ लिया मैता कालू जी ने लालू जी नो बुछिया कि अध्धी रात दा समा है पर नानक जी दा कोई अता पता नहीं पता नहीं कि थे नहीं ये अरायब होएं तलवंडी दिगल है ते बार निकले ने तो किसी ने कह दिता मैं नानक जी नो होने ही देखिया इस तरफ जान्दे हुए मैता कालू जी लालू जी और माता ट्रेपता जी ते कुछ होरी भी गंद हो जान्दे ने गुरु नानक सहिब जी पाल करदियां करदियां रेख देने आप जी शम्शान काथ उत्थे बैठेने चौकडा मार किया ये नानक जी की हो ये आप जी नो नानक जी कहने ने बस वैसे पिता कहने जी भगती करने सीता कार बैठके भी कर सक देओ एथे ही क्यों तो गुरु नानक सहिब ने एक गल आखी येड़ी बहुत डूंगी गल है बहुत डूंग है अब जी खंदे ने एक दिन ओ आवेगा जदों चार बंदियां दे मोडियां दे जड़के इत्थे आना है एक दिन आवेगा हकीकत है क्योंकि जदों तक असी पूरण सचनों ने दिखा गए उदों तक गल नहीं बढ़ थी असी अधूरा सच वेख देयां जीवन नो देखिया है बस जदम नो देखिया है अधूरा सच है पूरा सच देखना के जदम तो बात मरन है जीवन देविच सुख आ गए अधूरा सच वेखिया सच विच ही क्षचत ओ गए पूरा सच ए दिखना के अज सुख है कल दुख भी आ सकता है जीवन दे अधूरा सच वेखिया जवानि, तनरुश्टी, पूरा सच नहीं वेखिया कि बुजुर्गी भी आएगी ते इस तरह पूरा सच वेखना है अदूरानी गुरु नानुग सहब कंदे ने एक दिन आवेगा कुछ बंदे मोडे ते चुक के मैंनो एथे लियाउन गे ता मैं ख्याल की था कि मैं क्यों किसे नो तकलीब दवा मैं खुद ही चल के आगया हूँ मैं खुद ही चल के आगया हूँ वाओ खिंता काल मौत नो चेते रखना है इस गुरु नानुग सहब दे बोले हे रावल हे जोगी तेरे कितने चेले है और अक्सर जोगी के दिन दिने मेरे इतने चेले है गुरुनानंग सहिब ने अपने समा देविच तिन करोड सिख बनाए सी उपदेश की तासी तिन करोड खलकत तो गुरुनानंग सहिब कंदे ने हे रावल हे जोगी तेरे चिले कितने हं कर लगे बहुत सारे तो अपजी की कंदे ने ठीक होएगा कि बहुत सारे जेले बनावनों दी बजाए तू पंज ही चेले बना ले जागानी जे जेला एक भी बन जावे ता ठीक है जे बहुते बना सकते हो तब पंज बना लो केड़े केड़े सत्गुरु जी कंदे ने पंच चेले वस नासिखा त्वज्या ए पंज ज्यानेंद्रियां एना नुँ वस्विच कर ले एह मनु की जय डंडा ता जोगी अपने कोल डंडा रख देने अपने हाथ विच शत्गरु कंदे ने तो मननु अपने स्विच कर ले मनु मनु पंज आद ने क्या देन दा है यह फलाना बंदा मेरे वड़े और यह टितक वी पकड़ों दीं कोई जोगी कोई मनु खे बेलें दा मैं जो कुछ कमांगा कर लें हुण जी मनुख दी गल करिये ते हिंसक तो हिंसक जानवर मनुख ने वस्विच गर लेने कितना हिंसक जानवर है शेर मनुख दे वस्विच है कितना ताकत वरे कूड़ा मनुख दे वस्विच है कितना ताकत वरे और आप जी नों ग्याद है ज़धों किसी मशिनरी दी ताकत सी गिन दे आं धकाह देने आं एक होसपावर, दो होसपावर, तिन होसपावर इस तरह गिन दे आ कहणे एता नहीं नहीं किस अपक्रावर कि कि एक एलिफेंट सपावर परसन दो एलिफेंट्स पावर एक नहीं करते हैं क्योंकि जितनी फुरती कोड़े विच आये थाकत कोड़े विच आये वो पजदः रहना है पर ठाक दादी पजदः रहना है ऐसे ताकतवर नो फुरतीले जानवर नो मनुख ने लगाम पा देती है हाथी दे शिरते बैठके अंकुस दे सारे चला रहे है रेल गड़ी नो अपने तरीके नाल चलानदा है अपने तरीके दे नाल रोक दा है ते हवाई जाज नो अपने तरीके दे नाल चलानदा है वस्विच कर लिया इतना ताकत वरे हवाईजाद पर मनुख देव वस्विच है केंदे ने सब कुछ वस्विच कर लिया पर मनुख अपने ही मननों वस्विच नहीं कर भाया अपने ही मन बाकी सब कुछ वस्विच कर लेया अपने मन ने और केंदेने कि हे बादिशा तो सारे जगत नो जित के भी अपने मन तो हार गया मन तो हार गया और फकीर नो केंदेने हे फकीर तो अपने ही मन नो जित के सारे जगत नो जित लेया है मन जीते जग जीत, तो सारे जगत नो जित के मन तो हार गया और मन के हारे हार है, मन के जीते जीत, मन नो जित लिया सारा जगत भी ज़ाई, तो द्धनगुरु नान्ग साहिब घंदेने हे रावल हे जोगी तुम पंज ज्यानिंद्रियां इननु अपना चेला बना अपने वस्विच कर ले एह मन की जै डंडा दा मन नू अपने वस्विच कर ले मन मन की है विचार नहीं ता शरीर दे विच और कोई ऐसा इस्टुमेंट नहीं है कि जिन्हों सीकें दियां एह मन है एक कई दफा ता मनों के यह भी कह देन दा है जदा शरीर दा अन्तिम सस्कार होया ते हडी दा एक टुकडा लेके कह देन देन एह आत्माराम है आत्माराम कह देने रबनु निरमकारनु जो आत्मादावी मालिक है राम और हडी दा एक टुकडा लेके उन्हों कह देने आत्माराम कितना वड़ाब लिखा है क्योंकि बहुत सारे ऐसे करम कांड़न फोकट करम जिनानों असी समझ नहीं पान दे और असी कर दे भी है वोकट करम जिना दे विज़े कुछ लाव नहीं है फिर भी कर दे पर वो चल दे आ रहे ने ते ओ फोकट करम इतने परीपक हो गेने इतने रूड हो गेने किसानों डर लग दा है यसी नाम करिये ता डर लग दा है पर रूड हो गेने आप जी ने देखिया कि जदों बच्ची दा व्याव होंदा है तो कई वारी एवी एक उना ने एक मर्यादा बनाई है कि रुष के जाना बच्चा रुष के जान दा है अब जीनों खवर होगे तो मैं उस नों पुछ लिया उस्ते पितानों कि ए रुष्ण दी तारना कित्हों चली रहें लगए तम मैंनों भी पता निए पर इतना पता है मैं भी अपने गया बिच रुष्या से बग पता नहीं क्यों है किसे नों भी पता नहीं कोई तरक केंदेने बहुत पुराणी गल है पतर ने कह देता अपने पिता नो मेरा व्याह हो रही है मेनू चंगे कपने चाही देने तो पिता ने कह देता कि जो कुछ मेरी कोल है ओदे विज़ी ही कम सार लो ते बच्चे ने कहा देता है फिर मैं व्याई नहीं करना और उसके चला गया अपने बड़ो सीदे घर ते पिता ने फिर पेजिया अपने ब्रावनों अपने किसी और अजीज ने जा तो लेके आउने कपड़े कांदा है कपड़े लेके देने क्या करी अमजबूरी है कि अनों कपड़े वेख liber ब्राविया अनुद मेट गया इको पनोसन आकर पर मतर दूदी ते पड़ोस्वन केंदें फिर मैं भी अपड़े मुंडे नूँ पेटे निया तो भी थोड़ी दिर वास्ते रुसे जाए तेरा भी कम ठीक हो जाए तो देरे देरे करके इस तरह दी धार ना बन गए जो अज तक भी माजूद है अज तक भी खैर गुरुणानंग साहिब केंदे तो इस मन नूँ गुरुदे नाल चोड और गुरुदी बनाई हुई तार ना अमर्यादा उसनों बना जदों गुरु अमर्दक साहिब पूरे होई सी ते आपजी ने बचन कीता सी गोविनवाल कि अन्तिम सस्कार जदों करना है ओधे विच्चों फिर बाद विच्च पीठा नहीं समेठना जो कुछ भी है सब कुछ कठा कर लेना ते ब्यास तर्यादे विच्वादेना कि अगजी ने अंगीठा भी नहीं समेठना चाहिए अबस जिसतना है सब कुछ उन्हों कठा करके ते प्रवा कर देना तो जिसतना गुरू दे बोलने तो ओग बोल सुन ओजीवन विच्वतार फिर साइब कंदेने ए पुरुखा जोग जोगत इवपावसिता जिडी जोग दी जोगती है जोग कंदेने मिलन योग जोडना अशी कंदे हैं बच्चियान अशी सिकाने हैं अठारा ते बारा इदा योग कर योग तो मरा इसनों जोड जदो मनुख योग सादना करदा है ते योग दा मकसद भी है निरंकार नाल जोडना ए योग साहिव कंदेने इस तरह तु रब नुपा सकता है जोग जोगत इम पाव सिता किस तरह एक शबद दूजा होर नासत केंदेने कोई शबद है जिड़ा कदे खतम नहीं होनवाड है तो उसते नाल प्रीत जोड और ऐसा न सोच कि कंद मूल मन लाव सिता कि कंद मूल खाके और मैं मननू टिका सकना जरूरी नहीं है पुखे रहके मन टिकाल मां नहीं जरूरी नहीं है मोड मुडाई है जे गुर पाई है हम गुर की ने गंगा था गुरु नानक साहिप दे बौल ने जोगी तोसी गंगा दे किनारे जाके मोड मुडान देओ बाव शिर्ते इक भी वाल नहीं रखना न नुकन देने मोड मुडान जाफिर कुझे लोग की जटामावा बक्तालन्दे सनी कबीर साय बने नखेदी की ती है मोड मुडान दे वी नखेदी कीती है और जटामा मधान दी भी नखेदी kill और Qabir सह बाप के साधारी संदु साध 근데 नहें जिए गंगाद कॉल जाके मॊंट मुडारी है जिए इतनल गल बण सकती है तग धन गुरू नानमस सहीब केंदेन नहीं पिर गुरू सर्ट वस्ते गंगाए पर एक गल जरूर है कबीर सहीव कहें देने कबीर केसन कहा बिगारिया जो मूड़ों सो बावर नुकसान की कीता है इना केसन की बिगारिया की नुकसान कीता है जितने भी अवतारी पुरुषोय ने महतमा ईसा अजरत मूसा मौमद साहिब श्रीक्रिषन जी माराज रामचंदर जी माराज परश्वरामजी और शिवजी माराज सारे दे सारे के साधारिया जुडा भी सी दाडा भी सी कोई भी एक मेगमर ऐसा नहीं है वो वक्री गल है कि अज असी श्री रामचंदर दाट चैरा दिखाने है और इस दाड़ी नहीं होंदी है पर बचपंदा रूप दिखाने है ब्रमा दी दाड़ी है हनुमान दी दाड़ी है किस के सादारी दो सिवजी के सादारी पर नहीं दिखा दे और अब जी ने उदों देखिया जनों रामली ला हुन दी है शिरी रामचंद्र जी दे शिर्टे जूड़ा हुन दे लश्मन जी उना दे शेरते जूड़ा होंदे और सुराम जी उना दे चैरेते दाड़ी होंदे और जितने रिशी होंदे ने उना दे चैरेते दाड़ी होंदे पर धनुगुर गोबिन सिंग माराज ने सानु जनम तो ही रिशी बना दिता है डाड़ी, केस, जन्म दोईर जी कबीर साहिब केंदे ने तू इना नो क्यों कट दा है कि इसन कहा बिगारिया जो मूंड़ों सो बार मन को क्यों नहीं मूंड़ी है जा मैं सो सो विकार तू मन नो मूंट जिदे विच एक विकार नहीं है, पता नहीं कितने कितने विकार नहीं है, कितने कितने विकार है, वाक्वी, साइब कंदे ने, मौड मंडाई है, जे गुर पाई है, हम गुर की नहीं गंगा तब, जे मौड मुडान दे नाल गल बन जाए, ता फिर सारे ही रभनों पासके देने और उना दे विच्छों सबतों पहलना भेड़ दी मुक्ती होएगे क्योंकि वो समा दे मताबिक कई दफा हो दा शरीर मुंडिया जन्द कई दफा इतनी दफा तेरे बवन तार नहार सुआ में एक ना चेत से अंधाता है अग्यानी पुरिश जिड़ा त्रबवन तिनना लोकानों रोजी दे रिया है तिनना लोकान दी रेकवाल कर दा है तो उसनों गाव तो उसनों चेत पर तेरी जीवन चरिया है वो इस तरा दी है कर पटंब पटंब केंदे ने पर पटंच दिखावा कर पटंब गलीमन लावस तों गल्ला बातां दे नारता तों लोकान जोड रहे हैं गल्ला बातां दे लारता पर संसा मूल न जावसिता पर तेरी मंदी बीचे संसा तक हतम नहीं होए एक बागना एक शेर है वो मन देवारे कहनदा है कि मन इतना चलाक है इतना चलाक है कि किसे नो भी गल्लाँ सुना सुना के अपने गल्लाँ दे विच वर्स कर लेंदा है मो लेंदा है इतना चलाक है के देने फिर ओ, वक्य ही गुफतार दगाजी तो है, बहुत सोना बोल दाये, पर किरदार दगाजी बन न सका के देने बोलना वक्री गल है, निजी अनूभव, ओ वक्री गल है हे जोगी तुम बोल बोल के किसे नो सुना रहे आए पर तेरे मन विच भी बटकना खत्म नहीं होई एकस चरनी जेचत लावें लब लोब की धाव सिताव जे एक दिन हाल तुम जुड़ गया तो तेरे अंदर जड़ी बटकना है लोब दी ओ खत्म हो जाएज़े क्योंकि सब तो मूल जो पाप है सब तो मूल हो की है यह इस तरह करिए कि पाप का भी बाप है लोब जेड़ा लोब है ओ हर एक पाप दा बाप है जेड़ा भी पाप कराना होवे लोब अगे रखता हो किसे नों जैर भी खिलाना होए लोब अगे रखता हो किसे लो गलत कम कराना होए लोब अगे रखता हो अगे रखता हो और गुरु नानुक साःब द एक शबद भी बाई का था कहने देने राजीतों जेकर कोई न्या लेना होवे ता उत्थे धर्म दा वास्ता ना देना जेकर राजीतों कोई कम कराना होवे धर्म दा वास्ता ना देना गल नहीं सुने गती तो फिर किस्ता वास्ता देए क्यों क्यों क्योंकि लै डै बेन रहे ना को है रख देना कुछ तलीत है पर जड़े नामी पुरुशन पगत जन्हन उनानू परमात्मा दा वास्ता देना फिर उना दा जीवन किस तरह दा वंदा ये एक छोटा जिया उदार देखना बहुत लंबी कतार लगी होई सी सौधा खरीदन सी पर कतार भी संसार है पिछे सब तों पिछे फकीर सी और ओ फकीर सोचदा है मेरी वारी आवेगी कट तों कट दो कंटे बात और मैं की करा फकीर की करदा है अपनी लाइन नू छट के और दुकानदार दी कुलपों जानदा है और दुकानदार नू केंदा है उर्खा खुदा वास्ते सोधा मैंनू छेती देदे में जानदा है खुदा दा वास्ता दे देता है खुदा वास्ते मैंनू सोधा पहला दे में जानदा है दुकानदार ने सत बचन किया सोधा तोल के दे देता होन द्यान देना जदहु सोधा तोल के उसनों दिदता ते उस फकीर ने पैसे कड़े और देर लगा दुकानदार की केंदा है केंदा है पुर्खा एक तांद तु मैंनू किदा दा वास्ता दिता हो सबतों पहला मैं तैनु सोधा इसकर के देता है कि खुदा दा दिता है जी कितरे में मुल ही लेना होंदा, तेरे तो कीमत ही लेनी होंदी तो फिर शाएद मैं तेनों सौधा whaddau ही देन्राजनदे रिवारी होंदी इस करके ए तो खुदा दे नामते मंगिया है, हो दा वास्ता पाया है इस होधा तुम ले जा, कुछ कीमत नहीं लेना है कुछ दिमत जिना नो खबर है खुदा दा वास्ता होंदा की है गुर्गोविन सिंग माराज ने किया सी ओरंग जेविन ओरंगे तो रोज कुरान शरीफ पड़ दा है पर तो खुदा दा वास्ता दे के भी साड़े नाल तो खा कीता है खुदा दी कसम खा की भी साड़े नाल तो खा कीता है रोज तस भी फेर दा है रोज और फिर टोपियां बना के जहां कुरान शरीफ लिख के उन तो तो अपना गुजारा करदा है पर साड़े नाल खुदा दी कसम खा के दोखा कीता तो दनगुर गोबिन सिंग माराज कीकंदे ने जफर नामे दे विच कि जे कितरे सपने विच भी पहले गलतां से खुदा दी कसम नहीं खावांगे किसी धार्मिक ग्रंत दी असी कसम नहीं खावांगे पर जे कितरे सपने वीचवी कसमखाई ओं दी उनों भी असी पूरी कर दे बाव कि खुदा ते इतना यकीन है और खुदा ते इतना भरोसा है और खुदा ते नाड इतना प्यार एक होरगल जीवन दे वीच उतार लेना जदो असी कारोबार कर दे हैं ते कारोबार दे विच दुनियामी पदार्थाँ दी खेड है ते ओदे विच कदी भी पुलक है ना तो गुरुदी कसम खाणा ना रबदी कसम खाणा पुलके भी नू क्योंकि सड़ा दुनिया में कारोबारे ते कसमसी रबदी खा रहें जिना ते नाट सड़ा प्यार है कदे पुल के भी रबदी कसम ना खाना गुरुदी कसम ना खाना कदे भी और एक छूटा जिया उदारन सवेरे सवेरे मैं किसी दुकान ते चला गया पक्खा लेना से वो प्रेमी बेठा सी हाथ वी जमाला जपरिया सी कि लिवाव से इतना प्यारा बहुत प्यारा हत्वी जमाला फड़ी होई है देख दे सारी मनों क्या देगा मैं बहावी की पुछा पस मैं कह दो हमें इस होदा चाहिए ते ज़्यादू हमें किया मैं उसने इक पखा डिखाया सब तो पहला आतको उसने कशम खा दी कि मैंनो गुरुदी कशम है इक पैसा भी तेरी तो मुनाफ़ानी डवांगा सवेर सवेर कशमा है फिर तो गुरु करदा, सेवादार लगदा है, चंगा पई, कितने दा, 700 रुपे दा, गुरु दी कसम है, एक पैसा भी में तेरे तो मनाफा ने खा रिया मैं दोजी दुकान दे गिया, फिर तीरी दुकान दे गिया, ओही पखा तेने 100 रुपे दा दे था, दोजे ने, ओही पखा, ओथे ओकसम खा रिया, है ते विच माला पड़ी होई है माथे तिलक हत माला बाना लोगन राम खिलोगा चाँ असी करांगी की, ऐसी दौलत नों की करांगी है पर मनुक दिया अपनी सोचे, पता है, सब कुछ छड़के भी ज़ना है, पता है, पर फिर भी अधर्म करके दौलत गंठी का निकरांगी की ऐसी जबस निरंजन रचस मना काहे बोले जोगी कपट गना तुँ जब निरंजन तो अपने मन नो दे नाल जोड़, मन नो पर तुँ कपट दी बोली ना बोल, कपट दी बोली क्योंकि कपट दी बोली दे नाल, तेरे अंदर जो प्रभूद प्रेम है, वो खत्म होएगा, वो ता नुक्सान होंदा है वो थे निशान पैजान देने, जिसनों सीकें देयां, चित्र गुपत, वो चित्र बन गए, जिड़े की गुपत ने, गुपत तस्वीरां बन गएयां, ते फिर ओना दा लेखा फिर सानु देना पे, काया हो कमली हंस याना, मेरी मेरी करत बिहानी डा, ये अग्यानी मनुख, ये अग्यानी पुरश, तेरी शरील दे विच्चों जिदो हंस उड़ जावेगा, निकल जावेगा, ता फिर तेरी काया ने, कुमला जाण है, ये ओ ही मनुख है, जिस मनुख नो मोढ़ेयां के तोर के लगा है, ये ओ ही मनुख है, जिदो का दे केंदा सी तुमनों जान दाणी मैं कौन ये ओ ही, ये ओही मनुख है जो मेरी मेरी दी बोली बोलगा से ये ओही मनुख है अज इसनु की होया है चार बंदे मोड़ेत लेके जा रहे बोलेशा केंडा है तेनु मोड़ा देके तोर नजहाणने मिटी थले आवना तेरी उच्ची शानने दफना देनगे तेन जितने भी तेरे मित्र आणगे संगी साथी आणगे किसे ने भी तेनों ने पुछना मुड़के गल गतम फिर तेरे कीते हुए अमल तेरे कीते हुए करम फिर ओ तेरे सामने आणगे लेखा सकते हैं इस तरह देना पे एप ते तरह साथी कावने इस करके अपना ओ साथी बणाओ ओ संगी बणाओ ओ अपने घर भणाओ तो असली घर है प्रणनमंत नानक नागी दाज्य है फिर पाच ता प्रणनमंत नानक नानक बेंती कर दाए होन जदो नानक बेंती कर रहे है ते आप जी जी कर गुरु नानक सहब आप जी दे सामने बैठे होन और गुरु नानक महाराज आप जी नो कहारने कि मैं हाथ जोड के बेंती करना ते मेरे ख्याल दे विच आप जी दे आखा में जी हंजू बगणगे कि गुरु नानक सहब सानुसतरा कह रहे हैं कि हत बन के में बैंती करना आप जी ने सारीयां दे नेतर सजल लोड़ने कि महाराज इस तरह नाक हो तुसी असी तेरे तो लेन आए हैं असी तेरे चर्ना में तो सी हत्वन के बेंटियां कर दें उरुनानक शाहिब करने हां मैं हथ बन के बेंटी कर दां क्योंकि थोटे नाल भी मेरा प्यार है की कह रहने कह रहने नांगी दाज है दाज हितो मराद सड़ना। नांगी तो मराद तंते एक वी कपडानी होएगा जदो अगन भेंट कर दे हैं कितने ही कीमती कपड़े असी देने हैं एता एक समाज की तावर्ते दिखावा हुंदा है गुस्ता की माफ बाकी कुछ भी नहीं लेना लेना हुदा सारी कपड़े जया था उतार लेन देने सड़ जा देने अखीर दे विच्छ तुम उसी तरह वापिस लोटेंगा जिमें तुम आया सी और एक ख्याल रखना तुम बहुत कुछ लेके भी जा रहे हैं कीते होई कर्मा दे संस्कार लेके जा रहे हैं तुम की किता ओ तुम लेके जा रहे हैं केडे केडे करम कीते ओ तुम लेके जा रहे हैं ओ तुम भोगेंगा और उना दा जड़क प्रती फल सी ओ तिरे बच्ची भोगणगे बाव तु जूट बोलके धन कमाया जूट दी सजा तैनू धन तेरे बच्चे बोगणगे और ओ धन खाके फिर बच्चियां दे विच भी धारम पैदा नहीं होएगा यह भी ख्याल लगा और नान्ग साहिब ने क्यों आखिया पुर्खा तु धारम दी किर्थ कर ओ दे विच्चों भी तुम बंड के चंख मैं कल कहना नहीं चाहूंदा पर आप जी दे सामने में अर्ज कर रहा हूँ मेरी मित्तर हर्शुंदर सिंग जी जिनानों में बेंती की थी कि जदों पंदरा दिन दस दिन मेरी बाहर पुरा मंदेने ते मैंनों आपजी वल्लों जो मैंनों माया मिल दी मैने दे विच्च ते मैं हर्शुंदर जी नों कह देना कि इस वारी प्रबंदक कमेटी नों हत बन के अर्ज करना मैंनों इस वारी ना देना कुछ भी क्योंकि एक मैं हादरी भी नहीं परी पूरी पहली गलता है फिर मैं लेनदा भी हकदार नहीं हूँ और भामे मेरी को कारवी चीवी इतनी दौलत नहीं है लेकिन गुरु नानुक साहब ने बहुत वड़ा संतोक देता हुई है बहुत वड़ा ते होर भी गुरुद्वारे वेचे कथा होंदी है मैं उत्थे भी अर्ज कर देना मैं आज पंज दिन मैं किते बार चला गया सी तुसी मैंनों ए नाद वुमाया ते होर कारवी बस्ते रख लो पई साहब ने अर्ज कीते किया कि जदू हाजरी नहीं होंडी ते संगत पुछ लेंदी है पई साहब जी क्यों नहीं आए ते एक गुरुद्वारे दे विजश संगता ने किया पई साहब जी जिस दिन तुसी नहीं हैंदे उस दिन किर्पा करिया करो दस दिया करो सानो कि मैं कल नहीं आमाँगा तो मैं उन्हों नो अर्द कीती कि मैं ए नहीं कमाँगा कि मैं कल नहीं आमाँगा उस दा कारण है बहुत बटा किन लगे की कारण है तो एक दिन मैं कह भी दिता कि कल हादरी नहीं होवेगी उस तन जितनी भी संगत आउंदी है सो बंदे आउंदे ने उना देविच्छों भी बंदे आए असी नहीं आए ता फिर मैं संगत नो केहा मैं आप जी पासो माफी मंगना तुसी गुरु गरंज साब नाल नहीं जुड़े तुसी मेरे नाल जुड़े हो एक अलग है मेरे नाल नहीं जुड़ना गुरु गरंज साब नाल जुड़ना जेकर किसी दिन मैं नहीं भी आन्दा कथा थे और भी विदवान पुरिशने गुरुदे बॉल सुना देने और भी कीतने गुरुदा कीतन सुना देने जुड़ना शबद दे नाल जुड़ना संगत दे नाल जुड़ना धन गुरुगरिन साहग दे नाल तो मैं अर्थ कर रहे हैं जो कर्म अशी कीते ने वह अशी बहगनगे वह दी जडी कमाई होई दौलत है वह बच्चे बहगनगे पर वह भी धर्म दे नाल नहीं जुड़पानगे तो पुल्ला चुक्कान दी खिमा बाखी विचारां कल करांगे चुड़ो गुरु के पावं सेमरंदी विच्छ.